बच्चों, कैसे हो? मैं भगवान से प्रार्थना करती हूँ कि आप अच्छे तरह स्वस्थ होंगे। मैं सबसे पहले आपको यूकेजी क्लास से फ़र्स्ट क्लास में जाने के लिए बधाई तथा शुभकामनाएँ देती हूँ। बच्चों, आज मैं आपको हिंदी सब्जेक्ट के बारे में बताऊंगी कि आपका जो हिंदी सब्जेक्ट है उसमें दो पार्ट हैं, दो फ़र्स्ट और सेकंड दो पार्ट होते हैं। तो फ़र्स्ट पार्ट है आपका व्याकरण कौशल। नाम क्या है? व्याकरण कौशल। तो इसमें आपको मैं बताती हूँ कि इसका फ़र्स्ट लेसन है आपका भाषा। पार्ट वन जो होता है वो क्या है? भाषा। भाषा होती है लैंग्वेज, जिससे क्या हम बोलते हैं, लिखते हैं, सुनते हैं और पढ़ के समझते हैं। तो ये चीज़ें आपको इंग्लिश में भी आपको यही मिलेगा, आ, उसमें ग्रामर में आपका यही होगा, बस यही है कि इसमें हिंदी में है और उसमें ट्रांसलेशन इंग्लिश में। ये चीज़ें ही आपको सीखने के लिए उसमें भी मिलेंगी। तो सबसे पहले मैं आपको भाषा की डेफिनेशन बताती हूँ कि भाषा क्या है। तो दूसरों को अपनी बात समझाना तथा दूसरों की बात समझना ही भाषा कहलाती है। क्या है? दूसरों को अपनी बात समझाना तथा दूसरों की बात समझना ही भाषा कहलाती है। आप बोलकर अपनी बात दूसरों को समझाते हैं। जैसे क्या है, मैं आपको अपनी बात समझा रही हूँ और जब आप बोलोगे तो मैं आपकी बात समझूंगी। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे हमारे राष्ट्रपिता कौन है, मैडम कह रही है कि हमारे राष्ट्रपिता कौन कहलाते हैं, तो आप आंसर दोगे कि मैडम महात्मा गांधी। तो मैंने आपकी बात समझी और आपने मेरी बात समझी। तो ये क्या है, समझना होता है, विचारों को समझना ही भाषा ने समझा। जैसे सूर्य हमें क्या देता है, तो क्या देता है, आप तुरंत बोल दोगे कि मैडम प्रकाश देता है और गर्मी देता है। यही चीज़ें क्या हैं, दूसरे सुनकर हमारी बात समझते हैं। आप जो दूसरा व्यक्ति में सुन रहा होगा वो समझेगा कि ये क्या कहना चाह रहा है, और जब मैं आप मुझे बोलोगे कुछ चीज़ तो मैं समझूंगी कि आपकी आपके विचार क्या हैं। तो विचारों का आदान प्रदान ही भाषा कहलाती है। इसके बाद आता है लिखना। तो हम लिखकर भी अपनी बात दूसरों को समझा सकते हैं और हम पढ़कर भी दूसरों की बातों को समझ सकते हैं। कहीं पे किसी ने कुछ लिखा हुआ हम उसको पढ़ेंगे तो तुरंत हमारे समझ में आ जाएगा कि इन्होंने क्या लिखा है। इसके बाद है आपका सुनना। अब सुनना जो होता है, आप अपने कानों से सुनकर दूसरों की बात की कही हुई बात को समझते हैं। जैसे क्या, ये देखो, चूहे चूहे तुम कहाँ हो, ये आपस में खेल रहे हैं, बच्चे खेल रहे हैं, तो क्या लुका छुपी खेल रहे हैं, तो नाम बता रहे हैं चूहे चूहे तुम कहाँ हो, मौसी जी हम यहाँ हैं। पर बच्चों क्या पट्टी बांधी हुई है, उसे दिखाई नहीं दे रहा है, पर वो क्या कोशिश कर रहा है कि उनकी आवाज़ सुन के उन उन तक पहुँच जाए। तो ये सुनना होता है। उसके बाद आता आपका पढ़ना। तो पढ़ना जब हम जैसे रीडिंग करते हैं, मैं आपको बोलूँ कि आप बुक्स लेके खड़े हो जाओ, बुक लेके खड़े हो जाओ, तो आप उसको पढ़ोगे तो क्या मैं समझ जाऊंगी कि ये पढ़ रहा है।
तो आप पढ़कर दूसरों को लिखी हुई बात भी समझते हैं। जैसे क्या, जय मछली के बारे में पढ़कर सुनाओ। मैडम कह रही कि जय मछली के बारे में पढ़ के सुनाओ तो पढ़ के सुनाने लगा। मछली जल की रानी है, जीवन इसका पानी है, हाथ लगाओ डर जाएगी, बाहर निकालो मर जाएगी। अब मैं आपको इसके, इस लेसन के बारे में मैंने कुछ आपके लिए प्रश्न तैयार किए हैं, प्रश्न उत्तर तैयार किए हैं, आपको ये भी समझने हैं और इसको अपनी कॉपी में भी करना है। तो सबसे पहले आएगा हमारा पाठ एक भाषा। देखो, भ भ पे आ की मात्रा स स पे आ की मात्रा सा, भाषा। तो भाषा किसे कहते हैं, मैंने आपको पहले भी समझाया था, एक बार फिर से आपको समझा देती हूँ। दूसरों को अपनी बात समझाना तथा दूसरों की बात समझना ही भाषा कहलाती है। अब देखो इसमें क्या है, भाषा सीखने के तरीके होते हैं। तो इसमें अभी आप छोटे हो, आपके समझ में नहीं आएगा, पर मैं एक बार आपके उसमें डाल देती हूँ कि ये क्या होता है। इसको सुबोपली भी कहा जाता है। ये मैंने यहाँ पे लिखा हुआ, ये क्या है, सुबोपली। तो सुबोपली मीन्स सबसे पहले आता है भाषा सीखने के लिए सुनना। क्या आता है? सुनना। फिर आता बोलना, फिर आता पढ़ना, फिर आता लि, लिखना। ये तो भाषा सीखने के तरीके सुनना, जैसे मैंने आपसे कुछ कहा और आपने सुना तो क्या सुनना। उसके बाद उस सुनने को, जैसे मैंने बोला कि बेटा इधर आओ, तो क्या है, वो आप सुन रहे हो तो बोलने की कोशिश भी आप करोगे। उसके बाद आपका जो जैसे लिखा हुआ ये भाषा, आप कोशिश करोगे कि भाषा कैसे लिखी हुई है, उसे पढ़ने की कोशिश करोगे। और उसके बाद आएगा लिखना, आप फिर से कोशिश करोगे कि मैं किस तरह से इसको लिखूंगा। तो क्या भाषा है, विचारों का आदान प्रदान और अपनी बात दूसरे को बताना और दूसरे की बातों को समझना। इसके बाद आता है आपका प्रश्न नंबर टू, आप दूसरों की बात किस प्रकार समझेंगे? हम दूसरों की बात, ये आपने पढ़ लिया आगे लेसन में कि क्या है, तो हम दूसरों की बात सुनकर भी पढ़ समझ सकते हैं और पढ़कर भी समझ सकते हैं। फिर आता है आपका प्रश्न नंबर थ्री, आप अपनी बात दूसरों को कैसे समझाएंगे, किस तरह से समझाएंगे? तो जब हम कुछ बोलेंगे तो आप भी समझ समझ जाओगे और कहीं हम लिख के दे रहे हैं तो वो समझ में आ जाए। तो हम बोलकर या लिखकर अपनी बात दूसरों को समझाते हैं। इसके बाद जैसे मैंने बताया आपको, आपने अपनी कॉपी पे लिखना, साफ साफ लिखना। पहले प्रश्न नंबर वन, तो प्रश्न नंबर वन ये लाइन खींच, इसमें इतना इतना अंतर होना चाहिए हमेशा, जो आपकी पेंसिल होगी उसी के अनुसार, तो आपका अपने आप ही साफ साफ लिखा हुआ दिखाई देगा। तो आपको इसी तरह से उत्तर भी लिखना है, साफ साफ लिखना है और सुंदर तरीके से कोशिश करनी है। पहले आपको टफ लगेगा पर धीरे धीरे आपको आदत पड़ जाएगी और साफ साफ लिखने की और पढ़ने की आदत डालनी है।
ये आपके लिए, इसके बाद मैंने आपके लिए थोड़ा सा अभ्यास कार्य और भी तैयार किया है। ये देखो, जैसे निम्नलिखित अक्षरों के द्वारा सार्थक शब्द बना, इनसे तुम्हें सही शब्द बनाने। अब आप फर्स्ट में पहुंच गए हो, ये चीज़ें आपको बतानी मैं नहीं बताऊंगी, आप खुद इससे देखोगे कि ये क्या लिखा हुआ, किस ढंग से बनेगा ये। तो ये शब्द आपको यहाँ पे लिखने हैं। फिर आपको क्या लिखने, चार अक्षर वाले पांच शब्द भी लिखने हैं। कोशिश करो कौन से होते हैं, आपने एल के जी यू के जी में पढ़े हैं, कोशिश करो कि हम लिखें यहाँ पे। तो आपको यहाँ पे वो चार शब्द, पांच शब्द लिखने हैं। गोला भी बना के लिख सकते हो, ऐसे बना के, ऐसे बनाओ, सर्कल बनाओ और फिर लिखो। और फिर अपना नाम हिंदी में लिखना है। यहाँ पे क्या करना, अपना नाम आपको हिंदी में अच्छे प्रकार से लिखना है। राइटिंग बना बना के लिखना, बड़े बड़े, थोड़ा सा बड़ा बड़ा लिखना है और सुंदर तरीके से लिखना है।
यह आपका अभ्यास कार्य है और आप इसको प्रत्येक दिन इसका अभ्यास करेंगे। और घर में रहो, सुरक्षित रहो, अपने हाथों को बार बार धुलो। धन्यवाद।